और उत्तर प्रदेश में उनतीस हजार सहायक शिक्षकों की भर्ती पर हाईकोर्ट के फैसले के बाद आज यूपी शिक्षा विभाग की बैठक होने जा रही है और उनहत्तर हजार इन शिक्षकों की भर्ती को लेकर जो फैसला आया है, इस बैठक में मुख्यमंत्री yogi adityanath की भर्ती प्रक्रिया को लेकर मंथन और अफसरों के साथ ये आगे चर्चा करेंगे। इस बैठक में शिक्षा मंत्री समेत विभाग के सभी अफसर मौजूद रहेंगे। सूत्रों की माने तो बैठक में तय होगा कि सरकार हाईकोर्ट के फैसले को लागू करेगी या फिर सुप्रीम कोर्ट में अपील करेगी, क्योंकि Allahabad High Court की लखनऊ बेंच ने सरकार को नब्बे दिन में भर्ती परीक्षा का परिणाम नए सिरे से जारी करने का आदेश दिया है, यानी मेरिट लिस्ट नई तरीके से जारी करना होगा। इस आदेश से यूपी सरकार को तो झटका लगा, साथ ही नई चयन सूची तैयार होने से पिछले चार सालों से नौकरी कर रहे हजारों शिक्षकों के सामने भी असमंजस की स्थिति पैदा हो गई है। अब उनहत्तर हजार शिक्षकों को भर्ती की मेरिट लिस्ट हाईकोर्ट से रद्द होने के बाद अखिलेश यादव बीजेपी सरकार पर हमलावर है। अखिलेश यादव ने कहा है कि शिक्षक भर्ती भाजपाई घपले, घोटाले और भ्रष्टाचार की शिकार साबित हुई है। वहीं यूपी के deputy CM Keshav Prasad Maurya high court के फैसले का स्वागत कर रहे हैं। हालांकि केशव प्रसाद मौर्य का कहना है कि सरकार टीचर्स के साथ किसी तरह का अन्याय नहीं होने देगी। उनहत्तर हजार शिक्षकों के मेरिट लिस्ट को हाईकोर्ट ने दोबारा से जारी करने की बात कही है और ऐसे में yogi adityanath की सरकार अब इस पूरे मामले में मंथन कर रही है। साथ ही इस मामले को लेकर जहां सपा सरकार पर हमलावर है, वहीं डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने हाईकोर्ट के इस फैसले का स्वागत किया है।
ये लड़ाई बहुत लंबी लड़ी है और जहां मैं कोर्ट का धन्यवाद देता हूं, कोर्ट ने संज्ञान लिया, कोर्ट का धन्यवाद देते हैं, वहीं सरकार को भी अधिकारों को नहीं छीनना चाहिए। जो अधिकार संविधान से मिले हैं उन अधिकारों को सरकार न छीने। और जो तीन महीने में मुझे उम्मीद है जो संघर्ष रहा है पिछड़ों का, वो कामयाब होंगे। अब।
बच्चों के साथ अन्याय नहीं होने देंगे, ये ऐसा सरकार का विचार भी है और सरकार इस दिशा में आगे बढ़ेगी। अखिलेश यादव जी दो धारी तलवार लेके चलते हैं तो हम चार धार की तलवार लेकर के चलते हैं। श्री अखिलेश यादव जी का खेल खत्म हो चुका है। झूठ बोल करके उनकी साइकिल जो पंचर थी उसमें हवा भर लिया उन्होंने लोकसभा के 2024 के चुनाव में। अब साइकिल नहीं चलेगी, अब साइकिल पंचर होगी, साइकिल भ्रष्ट होगी, साइकिल सैफई जाएगी।
तो आपने देखा कि किस तरह से अब इस पर सियासत भी हो रही है। बहरहाल सरकार को अब यह तय करना है कि वो किस तरह से इस पूरे मामले पर आगे कदम रखेगी, क्योंकि तीन महीने का वक्त फिलहाल मिला है। और आप देख सकते हैं हाईकोर्ट के आदेश में क्या कहा गया है। दो हज़ार बीस की जारी मेरिट लिस्ट को रद्द कर दिया गया है और साथ ही साथ तीन महीने में सरकार को अब नई मेरिट लिस्ट जारी करनी पड़ेगी। और आरक्षण नियमावली उन्नीस का पालन करना होगा। तो ये अब सरकार की ओर कहा गया है, हाईकोर्ट की ओर से आदेश दिया गया है जिसको सरकार को फॉलो करना है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि चार साल से जो लोग अब नौकरी कर रहे हैं उनके लिए अब आगे क्या रास्ता है। चार साल से जो नौकरी कर रहे हैं उन टीचर्स की अब क्या नौकरी जाएगी, एक बहुत बड़ा सवाल है। उनहत्तर हजार जो टीचर्स की नई मेरिट लिस्ट आएगी, क्या उनमें जो पहले से चार साल से नौकरी कर रहे हैं उनको जगह मिलेगी? ये भी एक बहुत बड़ा सरकार के लिए आप कह सकते हैं चुनौती है इस वक्त, क्योंकि हाईकोर्ट ने तो अब तीन महीने का वक्त दे दिया है, लेकिन करीब चार साल पहले जो मेरिट लिस्ट आई थी उसके आधार पर जो लोगों को आरक्षण अठारह हजार नौ सौ अट्ठासी पदों पर आरक्षण का घोटाले का आरोप लगा है। ओबीसी को सत्तासी परसेंट, सत्ताईस परसेंट की तीन दशमलव आठ छह परसेंट आरक्षण मिला है, इसमें टोटल सत्ताईस परसेंट का आरक्षण है। सुप्रीम कोर्ट की ओर से जो बातें कही गई उसके बाद ये होगा कि जो एससी कोटा है वो भी 21 परसेंट का है, जिसमें 16.2 परसेंट आरक्षण मिला है। तो कुल मिलाकर जो आरक्षण के जो टोटल पद हैं इसमें वो अठारह हजार नौ सौ अट्ठासी हैं। और ऐसे में जो आरोप लग रहे हैं कि जो मेरिट लिस्ट में खामियां हैं, अब उसको बदलने के लिए सरकार को काम करना पड़ेगा।